इस वीडियो में अपुन आप लोगों को समझाने वाला है कि भाई, 45 होर्स पावर में कुन सो 4WD ट्रैक्टर खरीदना चाहिए तो नीचे लाइक मारो और वीडियो देखो नमस्कार मेरे युवां भाईयों, क्या हाल चाल, सब खेरियत भाईयों, आजकल ट्रेंड है 4WD ट्रैक्टर का और काफी सारे वीडियो में दिखाया जाता है कि 4WD ट्रैक्टर बहतर है अरे भाई, बहतर है, लेकिन कि आपको पता है 4WD की कीमत लगबख एक लाग से ज्यादा होती है 2WD ट्रैक्टर की तुलना में और हमारे किसन भाई भी, किसी भी डिलर की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर जो मॉडर डिलर के पास उपलबध होता है, उठालाते है क्योंकि वो लोन जो जल्दी दिलवाते है चलिए, बहुत की बकवास आते हैं मुद्दे पे और आपको बताते हैं कि पेतर इस हार्स पाउर में कौन सा 4U ड्रैक्टर देता है सबसे ज़्यादा ताकत, और ये भी बताएंगे कि कौन से ट्रैक्टर की कीमत है सबसे ज़्यादा, तो किस बात की देर, चलो खेत में तो चलो चलो जगह बनाओ, रास्ता दो, क्योंकि ये ट्रैक्टर आया है सीदा जापान से और ये दिखता भी है, जापानियों की तरह दिखने में अच्चा है लेकिन टॉर्क के मामले में चलिए जाने दीजे, खुद ही देख लीजे कुपोटा EMU 4501, 45 पावर का इंजन लगा है इसमें, 172 न्यूटन मिटर का टॉर्क देता है 2500 आर्पियम पर, जो हमारे पाचो ट्रैक्टरों में से सबसे कम है लेकिन भाई लोग, टेंशन नय लेने का, इसमें है सिंक्रोमेश गेर बाक्स जो किसी और ट्रैक्टर में नहीं, इसमें है 8 गेर आगे दोडने के वास्ते और 4 गेर है पीछे दोडने के वास्ते लेकिन भाई लोग, माल इंपोर्टेड है, यानि जापान से आया है तो महंगा होगा, इसकी कीमा चालू होती है 6,90,000 से तो भाई लोग, कैसा लगा जापनिस ट्रैक्टर? अरे भाई रुको, रुको, जो भी बोलना है, कॉमेंट में बोलना, यहां पे नहीं तो फिर से बनाओ रास्ता, क्योंकि एंट्री मार रहा है, निउ हॉलन्ड से तालिस बस ट्रैक्टर भाई इस ट्रैक्टर की एक्सल हेड लाइट्स गजब ढाती है, लेकिन क्या खेत में यह ट्रैक्टर गजब ढाता है? आई यह जानते है 47 होर्सपावर का इंजन है, इसमें 199 न्यूटन मिटर का टॉर्क है 225 रिपियम पर फुली कॉंस्टन्ट मेश गेर बॉक्स और आगे दोडने के लिए 8 गेर्स और पीछे दोडने के लिए भी 8 गेर्स यानि भाई लोग अगर आपके पास पडलिंग का है काम तो 4710 है नाम और कीमत चुरू होती है 6,60 जासे तो बनाईए फिर से रास्ता क्योंकि मिया आरिया है जॉन डियर 50-45 पावर प्रो इंजन है 46 HP का जो देता है 209 न्यूटन मिटर का टॉर्क इसमें लगेला है कॉलर शिप्ट गेर्स आठ आगे के और 4 पीछे के गियर्स लेकिन बात आती है अगर कीमत की तो जॉन डियर है स यह ट्रैक्टर वे से ही तो चलो चलो रास्ता छोडो ठोको ताली क्योंकि आरिला है महिंद्रा ट्रैक्टर्स महिंद्र यूवो 575 D.I भाई यह ऐसा ट्रैक्टर है जो हमारे सब के दादा पर दादा के जमाने से आ रहा है और सब के दिल इसने जीते हुए है और महिंद्रा ने इस मॉडल में नई तखनिक लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है यानि तो इसमें है 45 होस पाउर का इंजन जो देता है 214 न्यूटनमेटर का टॉर्क इसमें लगे लाए फुली कॉंस्टमेश गेरबॉक्स 12 आगे के और 3 पीछे के गेर्स के साथ और ये बिटता है लगबग 7 लग 20 अजार से आगे तो भाई लोग कीमत छोड़े तो ट्रक्टर बहुत ही बढ़िया है माकसम क्या भाईयो अब तक लाइक नहीं मारा आप उनको लाइक चाहिए वो कलर्च दबा के करो या ब्रेक दबा के करो आप उनको नहीं पता बस अंगुठा दिख रहा है ना उस पर क्लिक हो जाना चाहिए तो दिल थाम के बैटिये क्योंकि आ रहा है इसकोर्ट पावर ट्रक यूरो 45 प्लाइस जो हमारी लिस्ट में है सबसे अवल 47 होर्स पावर का इंजिन जो देता है 224 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो हमारे सभी ट्रक्टरों में से है सबसे ज्यादा इसमें लगे है 8 आगे के और 8 पीछे के गियर कॉंस्ट्रेट मेश गियर बॉक्स के साथ तो भाई लोग इस ट्रक्टर की कीमत नहीं जानना चाहोगे आप ये ट्रक्टर चालू होता है लगबग 6,8,000 से यानि ताकत भी अच्छी और दाम भी अच्छा तो भाई लोग वीडियो लगा कैसे नीचे कॉमेंट में भताना मेरे यार अब आप बोलोगे इसमें सुराज नहीं है फार्म ट्रक नहीं है अरे रूख जाओ रूख जाओ क्योंकि आगे भी काफी सारी वीडियो दाने वाली है तो वेजटेक को सस्क्राइब जरूर कर देना मेरे यार वीडियो देखने के लिए साधर आबाहर झाल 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 झाल